एक बार की बात है गर्मियों का मौसम था दोपैर का वक्त था जब एक कव्वा पाने की तलाश में इधर उधर भटक रहा था बहुत खोच करने के बाद भी उसे कहीं पाने नहीं मिल रहा था वहां उड़ते उड़ते सूखे इलाके में पोहच चुका था कव्वा उड़ते उड़ते पुरी तरह से ठक चुका था फिर भी उसने पाने की खोज जारी रखी प्यास के मारे उसके प्रान सूख से गए थे अचानक उसकी नजर वहां एक जोपडी पे पड़ी वह जोपडी के पास जा कर पानी खोजने लगा उसे वहां एक घड़ा दिखाए दिया वह उड़ कर घड़े के पास जा पहुंचा उसने देखा के पानी बहुत नीचे था वह पानी को पी नहीं पा रहा था वह सोचने लगा के प्यास कैसे बुजाओं उसने देखा के घड़े के आस पास कंकड पड़े हुए है उसने एक एक कंकड को उठा के घड़े में डालना शुरू किया जैसे जैसे कंकड घड़े में पड़ते गए वैसे वैसे पानी उपर आता गया थोड़ी ही देर में पानी उपर आ गया और कववा पानी को पीने लगा कववे ने जी भरके पानी पिया और बहुत खुश हो गया पानी पीने के बाद कवा स्वस्त महसूस करने लगा और वा खुशी खुशी उड़ गया किसी भी परिश्थिती में इंसान को हार नहीं माननी चाहिए